देश में आम चुनाव में अब 300 दिन का भी समय नहीं रह गया है। विपक्षी दलों ने Modi सरकार की घेराबंदी का प्लान तैयार कर लिया है। Modi सरकार की असफलताओं को गिनाया जा रहा है। BJP के पास विपक्ष की तोड़ नहीं मिल रही है। देखिए ये खास रिपोर्ट।
Karnataka में कांग्रेस की जीत के बाद विपक्ष को अब 2024 के चुनाव में भी सफलता की राह मिलती दिख रही है। विपक्षी दल एकजुट हो रहे हैं। जल्द ही विपक्षी दलों की बैठक भी होनी है। विपक्ष Modi सरकार को घेर रहा है और इसका नेतृत्व rahul gandhi ने अपने हाथों में ले रखा है। एक बार फिर राहुल ने Modi सरकार के 9 साल होने पर ट्वीट किया। महँगाई को काबू करने में Modi सरकार फेल, BJP की सरकार अमीरों की सरकार है, चीन से निपटने में नाकाम Modi सरकार। rahul gandhi ने एक सर्वे का हवाला देते हुए लिखा, बयालीस फीसदी लोगों ने कहा आर्थिक स्थिति नहीं बदली, बाईस फीसदी लोगों ने कहा आर्थिक स्थिति और खराब हुई, छत्तीस फीसदी लोगों ने कहा विकास सिर्फ अमीरों का हुआ, अठारह फीसदी लोगों ने कहा विकास किसी का नहीं हुआ, तेरह फीसदी लोगों ने कहा सरकार ने औसत काम किया। आपको बता दें कि केंद्र में Modi सरकार के 26 मई को 9 साल पूरे हो रहे हैं। ऐसे में Modi सरकार के कार्यकाल में शुरू हुई कई योजनाएँ फ्लॉप हो रही हैं, जिसमें से प्रधानमंत्री कौशल भारत योजना के तहत 40 करोड़ लोगों को अलग-अलग कौशल में प्रशिक्षित करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, जो पीएम मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट होने के बाद भी उम्मीद के मुताबिक सफल नहीं हुआ। विपक्ष ने इस योजना को फ्लॉप करार दिया। 2014 में देश भर में 100 शहरों को स्मार्ट बनाने के लिए स्मार्ट सिटी योजना की शुरुआत की गई थी। इसके अलावा Modi सरकार ने गंगा की सफाई को लेकर भी शुरू की गई नमामि गंगे योजना भी फ्लॉप की लिस्ट में शामिल कर दी है। शुरुआती 5 साल में सरकार ने इस योजना पर बीस हजार करोड़ रुपए का बजट निर्धारित किया था। रकम तो खर्च हुई, लेकिन गंगा पूरी तरह अब तक साफ नहीं हो पाई है। इसके बाद 8 नवंबर 2016 को हुई नोटबंदी को लेकर भी नरेंद्र Modi सरकार बैकफुट पर है। सरकार को उम्मीद थी कि इससे बड़े पैमाने पर काले धन का खुलासा होगा और ये अभियान जोर शोर से शुरू किया गया, लेकिन इस मुद्दे पर भी सरकार को कोई बड़ी कामयाबी हाथ नहीं लग सकी। db live ki report.